एलो दूस्तों चल्य आज मैं बनने चाह रहे हूं चना दाला और तुरई की सब्जी रिचेपि देखें मैंने किस तरीके से यहाँ पर तुरई और चना दाला की सब्जी कम समय में बनाई हैं इसके लिए मैंने तुरह को cutting कर ली है और प्याज मिर्शी को cutting कर ली है जर लिए मैंने कड़ाई अब मैं इसमें डाल दूँगी तेल तेल जब अच्छे से गर्म हो जागा तब मैं इसमें डाल दूँगी जीरा जब जीर अच्छे से रख जायगा तो देखिए इसतर के से प्याइच मिर्शी को डाल करके इसको चमस की मतेस से चमस राते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे अब चमस राते हैं यो यो अच्छे मैंने चनादाल को पहले से ही उबाल ली है मैंने कुकर में 4 सिट्री दे कर उबाली हूँ जो कि चनादाल बड़ साइज है इसलिए 4 सिट्री अगर चनादाल का साइज अगर छोटा है तो 3 सिट्री दे कर कुकर में उबाल ले या फिर आप पहले से बिंगो के भी रख सकते हैं देखे, इस तरीके से प्याज मिर्ची को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, फिर मैंने टमाटर को कटिंग करके रखती है, देखे, जब युए अच्छे से भुंचा चाहिए, तो मैं इसमे टाल दिंगे हूँ टमाटर, और चमश ला का टमाटर को भी अच्छे से पकने देंग देखे इस तरह किसे चमश लाएंगे और टमाटर को अच्छे से पकने देंगे बीजविस में चमश लाते हुए टमाटर को पका लेंगे जब यह टमाटर हलका पक जाएगा तो मैं इसमेट कर दूँगी स्वादनुसार नमक देखें टमाटर अच्छे से पग गया है इस तरह किसे तो एट कर देंगे स्वादन सर नमक धन्या पाउडर जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर अश्रमस की मुदद से सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और सभी को अच्छे से पका लिए थोड़ा दे इस तरीके से सभी क्याई मिर्ची टमाटर को भूने की पाद मसाला डाल देंगे उसके बाद मैं तो रही को डालूँगी, तो इस तर्के से बनाने से सब्ची अच्छे से पकता है, देखें, अब मैं इसमें डाल दूँँगी तो रही, मैं अच्छे से दोल लिया तो रही को, देखें, इस तर्के से, अब सभी को अच्छे से मिक्स कर दूँगी, चमस की मतलर से अच्छे से सभी को मिक्स कर देंगे तो रही बहुत अधिक पानी छोड़ता है इसलिए सब्जू में बिल्कुल भी पानी का इस्तिमान नहीं करेंगे यहां पास देखिए चमस की मतलर से सभी को अच्छे से इस तरीकी से मिक्स कर देंगे और इसको मैं ढग करके थोड़ा देर पकाऊंगे देखें थोड़ा देर बाद मैंने इसको और चमस चला दी है अब इसके ढग दूँगे और पकने दूँगे और फ्लेम को हाई कर लेंगे क्यूंकि इसको पकने में टाइम लगता है और पानी बहुत तक छोड़ता है देखिए इस तरह किसे पाइज सब्ची अच्छे से पानी छोना शुरू कर दिया है एक दुबार और बिच-बिच में शम्मस्ट चुराते हुए इसको ढग करके हम अच्छे से पका लेंगे इस तरह की से इसको ढग दी हूं मैं इधर मैंने डाल को अच्छे से उबाल ले है और अच्छे से पक गया है देखिए मैं आपस मैं देखा रहे हुँ हूं अब इसको मैं एक बरतन में डाल दूंगे दिखिए कटोरे में निकाल ले रहे हूं सब्ची दाल को लुँए उसवाद से नाज व्या प्रणतों से अजो को है है अब क्वावकों टो जूँएद से पानी लुँगे नगर Ёसला जानकी से पानी को लग कर देंगे और दाल को भेलत하지 इस तरह की से अच्छे से पक्त या है फीर दिच मैं अब Alice तो इस प्रकार से चमच रादेंगे फिर मैं इसमें एट कर दूंगे चना दाल को और चमच की मदद से सभी को अच्छे से मिना देंगे और इसको फोड़ा देर और पकने के लिए छोड़ेंगे ढख करके देखें इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको ढख करके मैं अच्छे से पकालूंगे जब तक कि सबजी में रसा कमना हो जाए और देखिए इस तविस्ट बिज्विस में जमस्त लाते रहना है और चेक करते रहना है कि कितना रसा है अब इसको ठाक करते पकालोंगी इस तरिके से अगर तोड़े चानदार का सची बनाना बहुत ही ऐसान है और कम समय में बन जाता है देखिए इस तरीके से तो विडियो अगर अच्छी लगे तो डाइब सब्सक्राइब सेयर करना ना भूले और इसको थोड़ा देर और पका लगे चाता कि सब्जी में रसा कम हो जाए फिर मैं इसमें रट करते हूं बारे कटा हुआ हरा धनिया और मतद से सब्जी को अच्छे से मिख्स कर दूंगी मैं देखिह इस सकते हैं कितना कम यह जादवरकना है उसकी यह साबसे तो इस तरह के से बहुत ही कम समय में तो रही और चरनादाल की सब्जी बना सकते हैं और इस तरीके से सब्जी बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा रखता है देखें तो सभी सब्जी अच्छे से पक गए हैं चरनादाल रहे तो रहे इस तरिके से सब्जीब बना सकते हैं बहुत ही असानी से Thank you